Students, welcome to the mission online classes lecture number 4। इसके अंदर हम जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस को पढ़ा था, उसमें हमने देखा था कि कोई भी प्लांट है उसके अंदर लीव्स के अंदर क्या होता है कि वो इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल्स के रूप में इन्वायरमेंट से क्या लेता है, वाटर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और उसको अपने अंदर क्लोरोफिल और सन, सनलाइट की प्रेजेंस के अंदर वो क्या कर देता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है और कुछ बाई प्रोडक्ट्स को बाहर निकाल देता है। तो इस प्रोसेस के, जब इस प्रोसेस के थ्रू वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करता है, फूड क्या है उसके लिए, ग्लूकोज है, जब वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करता है तो इस प्रोसेस को हमने नाम दिया था फोटोसिंथेसिस। हमने इसका थ्योरेटिकल पोर्शन तो पढ़ लिया था कि फोटोसिंथेसिस क्या प्रोसेस होती है। अब हम देखते हैं कि इसके अंदर ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती कहाँ पे है। ठीक है, तो आज हम लीफ का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे क्योंकि हमें पता है कि लीफ के अंदर ही क्या होती है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। ठीक है, क्योंकि ग्रीन पार्ट कौन सा होता है प्लांट का, किसी भी प्लांट का ग्रीन पार्ट होता है लीव्स। उसके अंदर ये ग्रीन ग्रीन पार्ट क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर क्लोरोफिल की प्रेजेंस होती है। क्लोरोफिल की प्रेजेंस के कारण इसका कलर क्या होता है, ग्रीन। अब सबसे पहले इसका बाहर का पोर्शन देखना पड़ेगा कि लीफ होती क्या है, इसके कौन कौन से पार्ट होते हैं। लीफ का ये जो बाहर का जो पोर्शन है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम, ये पूरा का पूरा जो पोर्शन है इसको बोलते हैं लीफ ब्लेड। लीफ ब्लेड, ठीक है, लीफ का जो ये पूरी के पूरा पेपर लाइक स्ट्रक्चर होता है इसको बोलते हैं हम लीफ ब्लेड, या फिर इसका एक और नाम है, इसका नाम है लेमिना। इसका नाम है लेमिना और लीफ ब्लेड। ठीक है, अब आपने अगर पत्ती के स्ट्रक्चर को ध्यान से देखा होगा तो इसके बीच में है ना एक ऐसे ऐसे करके एक टहनी सी गई हुई है, तो क्या बोलते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल बीच में है और एक रिब लाइक स्ट्रक्चर है तो इसको बोलते हैं मिड रिब। क्यों? क्योंकि ये बीच की है। अब मैं इसके सारे फंक्शन वन बाई वन बताऊंगी आपको क्या होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है कि इसका ये जो पूरा का पूरा पोर्शन होता है, जो पूरी की पूरी लीफ होती है, उसको बोलते हैं हम लेमिला या फिर लीफ ब्लेड। ठीक है, सेकंड पोर्शन होता है इसका मिड रिब। ठीक है, मिड रिब के अंदर क्या होता है, इस मिड रिब के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम भरे रहते हैं। अब हमने है ना पिछले लेक्चर में ये पढ़ा था कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्या ज़रूरी है, कार्बन डाइऑक्साइड ज़रूरी है और वाटर ज़रूरी है। अब कार्बन डाइऑक्साइड तो चलो डिफ्यूजन के थ्रू ये लीफ अपने आप ले लेगी इन्वायरमेंट से, बट वाटर का कंडक्शन कहाँ से होगा, वाटर का कंडक्शन होगा इसके रूट्स के द्वारा। ठीक है, अब रूट्स ये तो है नहीं कि रूट्स और लीव के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस होता है, तो वहाँ पे एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम चाहिए कि कोई ऐसा हो जो क्या करे, पानी को लीव्स तक पहुँचाए। ठीक है, अब पानी को लीव्स तक कौन पहुँचाएगा, यहाँ पे होते हैं टिश्यूज़। ठीक है, एक टिश्यू होता है जाइलम, एक टिश्यू होता है फ्लोएम। ठीक है, तो ये मिड रिब होती है, इसके अंदर दो टाइप के टिश्यू होते हैं, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। जाइलम का काम होता है वाटर का कंडक्शन करना। ठीक है, वाटर का कंडक्शन कहाँ से, फ्रॉम रूट टू लीफ, ठीक है, रूट टू लीफ किसका कंडक्शन करेगा, ये वाटर का कंडक्शन करेगा, ठीक है। और फ्लोएम क्या करेगा, अब मान के चलो, ठीक है, सारे इनऑर्गेनिक मटेरियल से जो रॉ मटेरियल हैं उनकी हेल्प से हमें यहाँ पे सारे के सारे कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल गया, वाटर भी मिल गया, ठीक है, सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस के अंदर यहाँ पे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस भी होगी, ग्लूकोज की भी फॉर्मेशन होगी। क्या अब ऐसा होता है कि अगर मान लो यहाँ पे ग्लूकोज की फॉर्मेशन होगी तो क्या सिर्फ पत्ती को ही एनर्जी चाहिए होती है, पूरे के पूरे प्लांट को एनर्जी चाहिए? ऑब्वियसली पूरे के पूरे प्लांट को एनर्जी चाहिए होती है, है, लेकिन फूड सिंथेसाइज कहाँ होता है, सिर्फ और सिर्फ लीव्स के अंदर सिंथेसाइज होता है। तो अब हमारी क्या ज़रूरत है, हमारी ज़रूरत ये है कि जो यहाँ पे ग्लूकोज बना है, जो फूड मटेरियल यहाँ पे बना है, जो प्लांट को एनर्जी देगा, ठीक है, उसको हमें ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा प्लांट्स के हर एक पार्ट में, रूट्स में भी ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, उसकी स्टेम में भी, लीव्स, बाकी जितने भी लीव्स हैं, ठीक है, जितने भी हैं, तो उनके अंदर हमें ये ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। तो फ्लोएम का क्या होता है, फूड ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है, फूड ट्रांसपोर्टेशन कहाँ से कहाँ तक होगा ये, ये होगा leaf to different plant parts, and plant parts, ठीक है, लीफ से लेकर के अलग अलग जो जितने भी प्लांट के पार्ट्स होते हैं, चाहे वो रूट हो, स्टेम हो, ठीक है, कोई फ्रूट हो, तो वहाँ तक सारा का सारा पहुँचाने का काम किसका होगा, फ्लोएम टिश्यू का काम होगा, ठीक है। ये लीफ का स्ट्रक्चर। अब कई बार ये भी देखा होगा कि लीफ के अंदर है ना ऐसे छोटी छोटी ये टहनी सी निकली हुई होती है, तो इनको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं लीफ, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं विंस। अब विंस क्या होती हैं, देखो अब जैसे कि हमें पता है कि जो मेन वीन थी, मिडरिब थी, जिसको हम मिडरिब बोल रहे थे, मिडरिब का क्या काम था, इसके अंदर जाइलम और फ्लोएम टाइप के दो टाइप के टिश्यू थे जो किसका कंडक्शन कर रहे थे, फूड का कंडक्शन कर रहे थे और साथ में वाटर का कंडक्शन कर रहे थे। अब ये तो है नहीं कि क्लोरोफिल यहाँ पे प्रेजेंट होगा या फिर फूड इस सिर्फ मिडरिब के अंदर सिंथेसाइज होगा, ठीक है, इस पूरी लीफ के पार्ट, हर एक कोने के ऊपर, हर एक पार्ट के ऊपर, ठीक है, फूड की सिंथेसिस होगी, ठीक है, फूड सिंथेसाइज होगा। तो जहाँ पे भी फूड सिंथेसाइज होगा हमें पता है वहाँ पे वाटर की ज़रूरत होगी, क्योंकि फोटोसिंथेसिस में क्या पड़ा था, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, ठीक है, क्लोरोफिल एंड सनलाइट की प्रेजेंस में क्या बना रही थी, ग्लूकोज बना रही थी, साथ में O2 का एक्सक्रीशन कर रही थी, ठीक है, और क्या बना रही थी, वाटर की फॉर्मेशन, ठीक है। तो अब हमें अगर यहाँ पे फूड की सिंथेसिस करनी है किसी भी पार्ट में तो वहाँ पे वाटर की तो ज़रूरत होगी। अब अकेली मिडरिब तो कहाँ का कंडक्ट करवा रही है, रूट से लेकर के सिर्फ इस पार्ट का कंडक्शन करवा रही है। अब यहाँ पे भी कंडक्शन की ज़रूरत है क्योंकि खाना तो यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कंडक्शन कौन कराएगा, यहाँ पे है ना छोटी छोटी ऐसे विंस निकल, इनके अंदर भी क्या होता है, इनके अंदर भी एज इट इज जाइलम और फ्लोएम नाम के दो, दोनों टिश्यू होते हैं। जाइलम टिश्यू क्या करता है, रूट से लेकर के क्या कर देगा, से लेके क्या करेगा, वाटर का कंडक्शन कराएगा, वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करेगा, ठीक है, पूरी लीफ के अंदर। और लीफ के अंदर जो फूड मटेरियल बना होगा वो क्या करेगा, फ्लोएम टिश्यू क्या करेगा, इस फूड मटेरियल को लेकर के डिफरेंट बॉडी के पार्ट्स तक उसको पहुंचा देगा।
ये तो था पूरा का पूरा लीफ का स्ट्रक्चर। अब इसको अगर रिकॉल करें तो ये जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, blade like structure, flat surface दिख रहा है, ठीक है। लैमेला क्या होता है, एक तरीके से फ्लैट सरफेस होता है, तरीके से फ्लैट सरफेस होता है। तो जो ये फ्लैट सरफेस है इसका नाम हम देते हैं लैमेला, या फिर हम बोल सकते हैं इसको लीफ ब्लेड, ठीक है। सेकंड थिंग थी इसके अंदर मिडरिब। मिडरिब के अंदर क्या होता है, जाइलम एंड फ्लोएम टिश्यू होता है जो वाटर का और फूड का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। तीसरी चीज़ थी विंस। विंस क्या करेंगे, विंस इसके अंदर, विंस भी एक तरीके की ये जो मेन रिब है ये ही ब्रांचेस निकलाई, ये ब्रांचेस क्या करेंगे, इनके अंदर भी जाइलम और फ्लोएम नाम के दोनों टिश्यू होंगे, ठीक है। ये लीफ के हर एक पार्ट के अंदर वाटर का और फूड का कंडक्शन कराने में हमारा हेल्प करेंगी। तो ये था लीफ का पार्ट सारा। इसके बाद अब इंटरनल स्ट्रक्चर पे आ जाओ। अब ये जो है ये इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है। किसी भी पत्ती को अगर मान के चलो ये पत्ती है, ठीक है, तो इसका ये अपर सरफेस हो गया, ये लोअर सरफेस, ठीक है। अब उसके बीच में क्या है, हमें ये चीज़ पढ़नी है, अपर सरफेस, लोअर सरफेस और उसके मिड में क्या है, ये चीज़ों को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। इस डायग्राम के अंदर ये जो पोर्शन दे रखा है ना आपको, ये जो पोर्शन, ये जो पोर्शन दे रखा है ना, इसको ही इलेबोरेट करके यहाँ पे बताया गया है कि इसके अंदर है क्या। देखो किसी भी लीफ को ऐसे पकड़ा था तो ये क्या है, ये अपर सरफेस है, ये लोअर सरफेस है और ये इसके बीच का पोर्शन है। अब ये है क्या चीज़, ये अभी पढ़नी है, ठीक है। किसी की भी जो सरफेस होगी ना, आउटर सरफेस, आउटर सरफेस को हम बोलते हैं, आउटर जो लेयर होगी उसको बोलते हैं हम एपिडर्मिस की लेयर, ठीक है, एपिडर्मिस की लेयर, ठीक है। तो अब पत्ती के ऊपर का भी सरफेस एक्सपोज है, ठीक है, कहाँ पे एक्सपोज है, इन्वायरमेंट में, ठीक है। किस प्लांट की बॉडी का कोई भी ऐसा एरियल पार्ट जो कि सीधा डायरेक्टली किसके लिंक में है, इन्वायरमेंट के टच में है, ठीक है। जैसे कि रूट है, रूट के अंदर कोई एपिडर्मिस नहीं मिलती, क्यों? क्योंकि वो इन्वायरमेंट के एक्सपोज में नहीं है, वो मिट्टी के नीचे है, तो उसमें एपिडर्मिस नहीं पाई जाती, ठीक है। अब लीफ क्या है, लीफ का अपर सरफेस भी, लीफ का लोअर सरफेस भी, दोनों इन्वायरमेंट के एक्सपोजिशन में है, मतलब इन्वायरमेंट के डायरेक्टली टच में है। तो इन्वायरमेंट के डायरेक्टली टच में है तो उसको कोई ना कोई प्रोटेक्शन की भी ज़रूरत होगी ताकि बाहर से उसके अंदर कोई हार्म ना जाए, इस रिएक्शंस के अंदर कोई कमी ना आ जाए, ठीक है, डायरेक्टली कोई इंसेक्ट इस पर अटैक ना कर पाए, तो उसको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, ठीक है। तो लीफ के जो बिल्कुल ऊपर की लेयर होती है वहाँ पे क्या होती है, एपिडर्मिस की एक लेयर होती है, ठीक है, एपिडर्मिस की एक लेयर होती है। अब अपर क्यों बोला, क्योंकि ये अपर पोर्शन में है, अपर पोर्शन में है इसलिए अपर बोला। एपिडर्मिस किसके लिए यूज होता है, एपी का मतलब होता है जो आउटर होती है, डर्मिस का मतलब होता है लेयर, ठीक है, जो आउटर लेयर होती है।
आउटर लेयर होती है उसको बोलते हैं एपिडर्मिस। इसका काम क्या होता है? प्रोटेक्शन का। प्रोटेक्शन का कहाँ से प्रोटेक्ट करेगी? तो कोई भी चीज़ है, अब हमारी बॉडी, हमें भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, प्लांट्स हैं उनको भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, ठीक है। अब प्लांट को, प्लांट को कौन करेगा प्रोटेक्ट? प्लांट को प्रोटेक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लेयर्स हैं ताकि कोई भी चीज़ डायरेक्टली उनके टच में ना आए, ठीक है। जैसे कि हमारे क्या होती है, ये चमड़ी होती है ना, ये क्या है, ये भी एक तरीके की एपिडर्मिस ही है। क्यों? क्योंकि ये अंदर जितने भी पार्ट्स हैं हमारे, बोन्स हैं, ठीक है, जितने भी मसल्स वगैरह हैं, जितने भी ब्लड, ब्लड चल रहा है हमारे विंस के अंदर, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए तो ये लेयर है, ठीक है। सेम एज इट इज़ अब लीफ के अंदर क्या होगा, जो अपर लेयर है, जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, ठीक है, उसको एक लेयर बचा रही है, उसको हम बोलेंगे एपिडर्मिस, मतलब आउटर लेयर। इसका काम क्या है? प्रोटेक्शन का है। एज इट इज इसके नीचे भी एक लेयर मिलेगी, ठीक है। ये जो लेयर है, क्योंकि ये देखो लीफ का लोअर पोर्शन है, लोअर पोर्शन है तो ये भी एक्सपोज है सीधा का सीधा, ठीक है, इन्वायरमेंट में एक्सपोज है, तो इसको भी प्रोटेक्शन की जरूरत है नीचे से, तो उसको कौन, उसको कौन प्रोटेक्ट करेगा? लोअर एपिडर्मिस। ये भी किस चीज़ के लिए है? प्रोटेक्शन के लिए है, ठीक है। दोनों लेयर किसके लिए है? प्रोटेक्शन के लिए है। अब उसके बीच में है ना ये जो पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, ये पोर्शन है, इसको हम क्या बोलेंगे? देखो इनके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नाम है। अब ये तो थी अपर एपिडर्मिस जो कि क्या कर रही थी, प्रोटेक्शन का काम कर रही थी। लोअर एपिडर्मिस भी क्या कर रही थी, सिर्फ प्रोटेक्शन का काम। अब एक और चीज़ है, इसके ऊपर ये जो ब्लैक ब्लैक कलर की ऐसे लाइन दिख रही थी, इसको बोलते हैं हम क्यूटिकल की लेयर, क्यूटिकल की लेयर। अब सिर्फ अकेली इनकी प्रोटेक्शन से काम नहीं चल रहा है, हमें पता है कि वाटर, वाटर का लॉस होता है लीव्स के थ्रू, जिसको हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। जब हमारे बॉडी के अं-, मतलब प्लांट की बॉडी के अंदर जब एक्सेसिव वाटर हो जाता है, बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है, तो वो ट्रांसपिरेशन के थ्रू क्या करता है, अपनी बॉडी से बाहर निकाल देता है, ठीक है। अगर मान के चलो ये एपिडर्मिस है, ठीक है, इन एपिडर्मिस के थ्रू हो सकता है कि लगातार पानी का क्या हो जाए, सिक्रीशन हो जाए, ज़्यादा पानी का सिक्रीशन होगा तो प्लांट में वाटर की कमी हो जाएगी, जिसके कारण वो प्लांट डेड हो जाएगा। तो इस चीज़ को ट्रांसपिरेशन के रेट को कंट्रोल्ड वे में रखने के लिए एक क्यूटिकल की लेयर होती है, जिसका क्या काम होता है, इसके अंदर वाटर का लॉस होने से बचाना, ठीक है, ट्रांसपिरेशन होने से बचाना। क्यूटिकल जो होती है वो क्यूटिन नाम के सब्सटेंस से बनी हुई होती है। क्यूटिन एक तरीके का एक सब्सटेंस है, इसमें किसी भी टाइप की सेल्स नहीं पाई जाती, ठीक है, नो सेल्स। एपिडर्मिस थी, इसके अंदर सेल्स थी, ठीक है, एपिडर्मिस के अंदर सेल्स थी, उनके अंदर कोई भी सेल्स नहीं होती, क्योंकि क्यूटिन एक तरीके का एक वैक्सी सब्सटेंस होता है, चिपचिपा सा सब्सटेंस होता है, जो कि सिर्फ क्या करता है, ट्रांसपिरेशन की रेट को लो करने के लिए, कंट्रोल्ड वे में रखने के लिए हमारे यूज होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद ये जो बीच का पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, ये बीच का पोर्शन क्या है, ये भी एक टाइप की सेल्स हैं और ये भी एक टाइप की सेल्स हैं, ठीक है। अब ये जो सेल्स है ना, इनके अंदर क्या है, इनके अंदर ये ग्रीन ग्रीन, अ, टाइप का जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको बोलते हैं हम क्लोरोप्लास्ट।
ठीक है, क्लोरोप्लास्ट। इस क्लोरोप्लास्ट का क्या मत, काम होता है? इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर एक पिगमेंट होती है, क्लोरोफिल नाम की पिगमेंट, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट क्या है? एक टाइप का स्ट्रक्चर है, ठीक है, प्रोटीन सा है, ठीक है। उसके अंदर क्या मिलेगा? उस, उसके अंदर है ना क्लोरोफिल नाम की सेल्स मिलेंगी जिसके अंदर पिगमेंट होती है, क्लोरोफिल नाम की पिगमेंट होती है, ये होती है ग्रीन कलर की, ठीक है। अब ये जो ग्रीन कलर दिख रहा है इन सेल्स का, ये किसके कारण है? क्लोरोप्लास्ट के कारण। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या है? क्लोरोफिल। क्लोरोफिल ने इनको ग्रीन कलर प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है। अब जो हमने रिएक्शन पढ़ी थी फोटोसिंथेसिस की, जिसके अंदर क्या हो रहा था, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को किसमें कन्वर्ट कर रहे थे? ग्लूकोज में कन्वर्ट कर रहे थे सनलाइट की हेल्प से। तो वो सारा का सारा काम किसमें होगा? वो स-, सारा का सारा काम इस मिडिल लेयर में होगा, ठीक है, ये मिडिल लेयर में होगा, ठीक है। ये तो थी एपिडर्मिस, ये थी लोअर एपिडर्मिस, ठीक है। इसके बीच का जितना भी हो गया, इसको बो-, इस पूरे पोर्शन को हम बोल सकते हैं, अंडर के पोर्शन को मिडल एपिडर्मिस, ठीक है। तो ये जो है इसको हम मिडल एपिडर्मिस बोल सकते हैं या फिर मेसोडर्मिस भी बोल सकते हैं। इस मेसोडर्मिस के अंदर क्या आएंगी? देखो ये तो इलोंगेटेड सेल्स हैं, ठीक है, लेमिनेटेड सेल्स हैं। ये इलोंगेटेड सेल्स जो हैं इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट भरा होगा जिसके अंदर हमें फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन होगी। अब हमने एक चीज़ और पढ़ी थी कि जिस टाइम पे फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन हो रही थी उस टाइम पे सी ओ टू प्लस वाटर की सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में ग्लूकोज तो बना रहे थे, उसके साथ साथ एक बाई प्रोडक्ट, दो बाई प्रोडक्ट भी बना रहे थे। वो क्या थे? वो दो बाई, बाई प्रोडक्ट थे, एक तो एच टू ओ, एक था ऑक्सीजन, ठीक है। अब वो जो बाई प्रोडक्ट, अगर मान लो यहाँ पे हमारी फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन हो रही है, ठीक है, इस फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन होने के कारण अब कोई ना कोई एक्सक्रीटरी सब्सटेंस जैसे कि ऑक्सीजन था वो भी तो रिलीज आउट होगा, ठीक है। ये जो होती है ना सेल्स, ये होती हैं एक दूसरे के बिल्कुल क्लोजली पैक्ड, ठीक है, इनके अंदर कोई भी स्पेस नहीं होता ज़्यादा, ठीक है। बट इनके नीचे जो ये स्पॉन्जी पैरेन्काइमेटिक सेल्स होती हैं, इनका नाम होता है spongy parenchymatic cell, spongy parenchymatous cells, ठीक है। अब स्पॉन्जी क्यों बोला? क्योंकि ये राउंड राउंड शेप की है। और पैरेन्काइमेटिक्स क्यों बोला? क्योंकि पैरेन्काइमेटस का मतलब होता है लिविंग सेल्स, ठीक है, ये कोई डेड सेल्स नहीं है, ठीक है, ये कौन सी है? लिविंग सेल्स हैं। अब इनके अंदर क्या होगा? यहाँ पे कोई स्पेस प्रेजेंट नहीं होता इन सेल्स के अंदर, जो जिसके अंदर क्लोरोफिल भरी होती है ना, इन सेल के अंदर कोई स्पेस नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि यहाँ पे सिर्फ रिएक्शन होनी है, स्पेस का कोई ज़्यादा रिक्वायरमेंट है नहीं, ठीक है। सीधी रिएक्शन हुई, उसके बाद जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट बाहर निकलेंगे, जैसे कि ऑक्सीजन है और वाटर है। अब अगर मान के चलो ये स्पंजी पैरेन्काइमेटिक सेल्स हैं, अगर इनके बीच में स्पेस ना हो तो क्या होगा? पहली बात तो यहाँ पे सब्सटेंस बन तो जाएंगे, लेकिन जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है और ऑक्सीजन है, उनका लेन देन नहीं हो पाएगा, ठीक है, उनका ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो पाएगा, क्योंकि लीफ कहाँ से लेती है? डायरेक्ट एनवायरनमेंट के टच से लेती है ना कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन जो डिफ्यूज होनी होती है। कार्बन डाइऑक्साइड का इंटेक ठीक है, और ऑक्सीजन का बाहर निकालना किसके थ्रू होता है? लीफ के खुद के सरफेस के थ्रू होता है। अगर मान के चलो यहाँ पे भी कोई स्पेस नहीं है, क्यूटिकल की लेयर है, ठीक है, यहाँ पे भी अगर कोई स्पेस ना हो तो वो ना तो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आ पाएगी ना ऑक्सीजन बाहर जा पाएगी, ठीक है, उसकी वजह से फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है वो रुक जाएगी, ठीक है। तो अब एक चीज और है नोटिस करने की कि जो लोअर एपिडर अपर एपिडर्मिस होती है उसके अंदर कोई होल नहीं होते, लोअर एपिडर्मिस होती है उसके अंदर बीच बीच में है ना ऐसे होल से मिलते हैं, ठीक है, और इनको एक किडनी शेप की जो सेल्स होती है वो सराउंड की हुई होती हैं, ठीक है, किडनी शेप की, जिनको हम बोलते हैं गार्ड सेल्स, ठीक है। ये जो सेल्स होती हैं जो इसको सराउंड करती है इस पोर को, इसको बोलते हैं हम गार्ड सेल। इन गार्ड सेल के फंक्शन की वजह से जो स्टोमेटा के पोर होते हैं वो ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं। अब एक और चीज़ है स्टोमेटा। स्टोमेटा प्लूरल वर्ड है जो कि ये बहुत सारे जो पोर्स होते हैं इनको अगर साथ में कंबाइन करके बोलेंगे तो स्टोमेटा बोलेंगे, अदरवाइज इनका अगर सिंगल नेम बोले तो स्टोमा होगा सिर्फ, ठीक है। सिंगल को, सिंगल पोर को बोलेंगे स्टोमा और बहुत सारे अगर पोर्स हैं तो उनको बोलेंगे स्टोमेटा, ठीक है। अब ये स्टोमेटा के पोर क्या करेंगे, देखो यहाँ स्टोमेटा के पोर किस चीज के लिए हैं, पहली बात तो ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का इंटेक और आउटसाइड में इसको एक्सक्रीट आउट करने के लिए है। दूसरी चीज जो ट्रांसपीरेशन का काम होता है, नोट डाउन करने की बात है ये कि जो ट्रांसपीरेशन का काम होता है वो लीफ के लोअर सरफेस पे होता है, ना कि अपर सरफेस पे, ठीक है। जो वाटर का लॉस होगा वो हमेशा लोअर साइड से होगा। क्यों होगा? क्योंकि अपर लेयर पे तो क्यूटिकल की कंप्लीटली लेयर है, यहाँ पे कोई आने की या जाने की जगह नहीं है, ठीक है। लेकिन लोअर एपिडर्मिस पे क्या होता है, हमारे बीच बीच में छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिनको हम स्टोमा बोलते हैं और कंबाइन करके स्टोमेटा बोलते हैं। इन स्टोमेटा के पोर्स के थ्रू क्या होगा, एक्सक्रीट आउट होएगा वाटर, ठीक है। वाटर का बाहर निकलना कहाँ से होगा, इन गार्ड सेल के फंक्शन से स्टोमेटा के पोर से वो पानी बाहर निकलेगा। और जो ऑक्सीजन का या कार्बन डाइऑक्साइड का आना या जाना है, कार्बन डाइऑक्साइड का आना और ऑक्सीजन का बाहर जाना, वो भी किसके थ्रू होगा, इन पोर्स के थ्रू होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे सारे के सारे क्या, किस चीज की फॉर्मेशन हुई है, यहाँ पे फॉर्मेशन हुई है हमारी कार्बन डाई, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की हेल्प से ग्लूकोज की फॉर्मेशन होगी एक तो। अब जो ग्लूकोज को कौन ट्रांसपोर्ट करेगा, ग्लूकोज को ट्रांसपोर्ट करेगा, इनके बीच बीच में क्या होते हैं, जाइलम और फ्लोइम बताया था कि इसके अंदर देखो हर एक लीफ में वेन्स वगैरह है, मिड रिब है, तो इसके अंदर जो फूड बनेगा वो तो फ्लोइम टिश्यू लेके क्या करेगा, फ्लोइम टिश्यू, टिश्यू ले करके उसको डिफरेंट बॉडी पार्ट तक पहुंचा देगा, ठीक है। और जाइलम का भी ऐसे ही सेम एज इट इज काम रूट से लेकर के वो लीफ को देता रहेगा, ठीक है। बीच बीच में जाइलम टिश्यू और फ्लोएम टिश्यू यहाँ पे मिलते रहेंगे। अब ये जो बीच में स्पंजी पैरेन्काइमेटस सेल है, ये लिविंग सेल्स क्या करेंगी, यहाँ पे बीच बीच में रास्ता होता है। अब जहाँ यहाँ पे कार्बन ऑक्सीजन की फॉर्मेशन हुई है, जो वाटर की फॉर्मेशन हुई है, वो धीरे धीरे क्या करेगी, यहाँ से आकर के यहाँ पे बाहर चली जाएगी, ठीक है। जो ऑक्सीजन होगी वो इन स्पेसेस के थ्रू सर्कुलेट करती करती कहाँ चली जाएगी, इन पोर्स के थ्रू बाहर निकल जाएगी। और कार्बन डाइऑक्साइड को जब आना होगा तो इन्हीं पोर्स के थ्रू अंदर आ जाएगी और रिएक्शन पूरी की पूरी शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। ये लीफ का हमने स्ट्रक्चर देखा था लास्ट स्लाइड में, और इस स्लाइड में हमने क्या देखा है कि ये अंदर का क्या पोर्शन होता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। किसी भी लीफ का अंदर का स्ट्रक्चर क्या होता है, उसके ऊपर एक लेयर होती है प्रोटेक्शन के लिए, नीचे एक लेयर होती है। क्यों? क्योंकि वो एरियल पार्ट्स हैं, ठीक है। अगर कोई भी प्लांट का पार्ट है, अगर वो एक्सपोज हो रहा है कहाँ पे, डायरेक्टली इन्वायरमेंट में, तो उसको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। प्रोटेक्ट कौन करेगा? एपिडर्मिस की लेयर। एपी का मतलब बाहर, डर्मिस का मतलब लेयर, ठीक है। बाहर कुछ ना कुछ लेयर्स होंगी जिनको हम बोल देंगे एपिडर्मिस, ठीक है। उसका अपर पोर्शन भी एक्सपोज है इन्वायरमेंट में और लोअर पोर्शन भी, तो एक अपर अपर एपिडर्मिस होगी, एक लोअर एपिडर्मिस होगी। दूसरी चीज, सिर्फ प्रोटेक्शन ही नहीं, उसके अंदर वाटर का लॉस भी प्लांट के अंदर बहुत ज़्यादा हो जाता है ट्रांसपीरेशन के थ्रू। तो इस चीज़ को बचाने के लिए एपिडर्मिस के, अपर एपिडर्मिस के ऊपर भी और लोअर एपिडर्मिस के ऊपर भी एक क्यूटिकल की लेयर प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये क्यूटिन नाम के सब्सटेंस से बनी हुई होती है जिसके अंदर कोई सेल्स नहीं होती, ये सिर्फ एक वैक्सी सब्सटेंस होता है, ठीक है। ये क्यूटिकल क्या करता है, क्यूटिकल वाटर के लॉस को बचाता है, ठीक है। उसके थोड़ा सा अंदर आए तो क्या थे, हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इलोंगेटेड सेल दिख रही थी। इनके, इनका स्ट्रक्चर जो था वो ग्रीन कलर का था, ठीक है। ये किसके कारण था, क्लोरोफिल नाम की पिगमेंट के कारण था जो कि क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट थी, ठीक है। इसके अंदर जितनी भी हमारी वो जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हो रही है वो इस पोर्शन के अंदर होगी, ठीक है। फिर उसके बाद जो वेस्ट जनरेट हो रहा था वो कहाँ पे जा रहा था, स्पंजिक पैरेन्काइमेटिक जो सेल हैं, लिविंग सेल्स हैं, इनके बीच में थोड़ा-थोड़ा स्पेस प्रेजेंट है। अब वो जो ऑक्सीजन आ रही थी वो या इन स्पेसेस के थ्रू आ करके, हमें पता है कि लोअर एपिडर्मिस में थोड़े-थोड़े हमारे पास पोर्स भी थे जिनको हम स्टोमेटा बोलते थे, ठीक है। तो उन स्टोमेटा के पोर्स के थ्रू जो एक्सक्रीटरी सब्सटेंस थे वो बाहर निकल रहे थे, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। Thank you.